नमस्कार and welcome to Curiously Education. दोस्तों मैं हूं Prashant Mavani. I hope you all are doing good. ये Financial News Analysis का एक नया पोस्टर है, मैंने डिजाइन किया है, तो बताइए कैसा लगा ये आपको। आज first March twenty twenty two है और दिन की शुरुआत हम करेंगे, डिस्कशन की शुरुआत जो है वो हम करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एम सी क्यू के साथ। Securities and Exchange Board of India को नए चेयरपर्सन मिल गए हैं, सरकार ने नए चेयरपर्सन को अपॉइंट किया है, तो बताइए इनका नाम क्या है। The right answer is Madhabi Puri Buch. Madhabi Puri Buch madam तीन साल के लिए अब सेबी का जो एक कार्यभार है वो संभालेंगे और इससे पहले जो चेयरमैन थे वो थे अजय त्यागी साहब। अजय त्यागी साहब पाँच सालों के लिए सेबी के चेयरपर्सन थे और अट्ठाईस फरवरी को वो रिटायर हुए और उनको रिप्लेस किया है माधबी पुरी बुच मैडम ने। सबसे खास बात जो है मैडम की वो ये है कि सेबी के पहले फर्स्ट महिला सेबी के चेयरपर्सन जो हैं वो माधबी पुरी बुच मैडम बने हैं और पिछले सेवनटीन इयर्स में सेवनटीन इयर्स में पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी रिटायर्ड आई ए एस ऑफिसर या फिर I R S officer को चेयरपर्सन नहीं बनाया गया है, राइट। प्राइवेट फर्म में काम करते थे माधबी पुरी बुच मैडम और पहली बार सेवनटीन इयर्स में ऐसा हुआ है कि एक नॉन आई ए एस या फिर एक नॉन ब्यूरोक्रेट व्यक्ति को सेबी का चेयरपर्सन बनाया है। और सेबी के जो पहले चेयरपर्सन थे उनका नाम है doctor S A Dave, right. Doctor S A Dave जो हैं वो पहले चेयरपर्सन से, और जो रिटायर हुए उनका नाम है अजय त्यागी साहब और नए जो हैं उनका नाम है Madhabi Puri Buch. Moving on to next question. हमारे देश की एक बहुत बड़ी कंपनी है, फार्मास्यूटिकल कंपनी, इसका नाम है बायोकॉन। तो हाल ही में बायोकॉन ने यह कहा है कि वो यू एस ए की एक कंपनी है, बायो बायोसिमिलर्स बिजनेस में है और फार्मास्यूटिकल बिजनेस में है बेसिकली, तो इस कंपनी को three point three three billion dollar से टेक ओवर किया है बायोकॉन ने। हमारे देश की कंपनी ने एक यू एस ए की फार्मास्यूटिकल कंपनी को टेक ओवर किया है। तो इस कंपनी का नाम क्या है बताइए। इस कंपनी का नाम है वियाट्रिस, राइट। वियाट्रिस इंक की जो एक कंपनी है उसको बायोकॉन ने थ्री पॉइंट थ्री बिलियन की डील में खरीद लिया है। और बायोकॉन बायोलॉजिक्स जो हैं इसके एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन का नाम क्या है? इनके एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन का नाम है किरण मजूमदार शॉ, ठीक है, Kiran Mazumdar Shaw. Moving on, हाल ही में एक कंपनी ने भारत में प्ले पास लॉन्च किया है। प्ले पास किसने लॉन्च किया है? ये ये लॉन्च किया है गूगल ने। गूगल प्ले स्टोर पर गूगल प्ले पास लॉन्च किया है और ये आज नब्बे देशों में ये प्ले पास का जो सब्सक्रिप्शन है, सब्सक्रिप्शन सर्विस ये अवेलेबल है। और इसमें जो अलग अलग ऐप्स और गेम्स हैं वो विदाउट एड्स, तो बीच में एडवर्टीजमेंट नहीं आएगी, तो विदाउट एड्स आप इनको एक्सेस कर सकते हैं। और गूगल का कहना ये है कि ये जो प्ले पास है इसकी वजह से जो डेवलपर्स हैं, जो ऐप्स बनाते हैं, तो उनको इंटरनेशनल ऑडियंस भी मिलेगी और इसी के साथ साथ उनको ज़्यादा रेवेन्यू भी मिलेगा। Now moving on to news item, before that to download the P D F of today's lecture, check out my Telegram channel. You can get in touch with me via Insta, Facebook and uh, Twitter. Do check out my motivational podcast, Curiously Forever, या Spotify, Gaana, JioSaavan, Google Podcast, Amazon Music, इसके अलावा भी बहुत सारे podcast platforms पर अवेलेबल हैं। Don't forget to subscribe to my channels. Uh, इस लेक्चर को दूसरे लोगों के साथ शेयर जरूर करें। वीडियो पसंद आए तो hit the like button and stick your answers as well as uh, your reviews about this series in the comment section. News की बात करें डियर फ्रेंड्स, तो इंडियन इकोनॉमी के साथ जुड़ा हुआ एक डेटा गवर्नमेंट ने रिलीज किया है और पता ये चला है कि जो दिसंबर क्वार्टर है, I am sure अब रेगुलर स्टूडेंट्स आपको पता है कि what is December quarter. अगर नहीं पता है तो let me tell you, एक साल में जो चार क्वार्टर्स होते हैं, क्वार्टर यानी कि twenty five percent of anything, तो दिसंबर क्वार्टर यानी कि अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, ये तीन महीनों का जो समय है इसको कहते हैं दिसंबर क्वार्टर। तो इस क्वार्टर में जो थर्ड क्वार्टर है उसमें हमारी इकोनॉमी जो है उसका ग्रोथ थोड़ा कम हुआ है, फाइव पॉइंट फोर परसेंट ही हुआ है और इसकी वजह से जो ओवरऑल हमारे इस साल का जो ग्रोथ है वो कम हो जाएगा। पहले ये बताया जाता था कि इस साल हमारी इकोनॉमी जो है वो नाइन पॉइंट टू परसेंट से ग्रो होगी, लेकिन अब इकोनॉमी जो है वो एट पॉइंट नाइन परसेंट से ही ग्रो होगी because December quarter का आंकड़ा जो है वो थोड़ा नीचा आया है। और ये भी कहते हैं कि ये थर्ड क्वार्टर का आंकड़ा तो कम आया है, फोर्थ क्वार्टर का जो आंकड़ा है वो थर्ड क्वार्टर से भी कम आ सकता है। और इकोनॉमिस्ट्स ने ये कहा है कि सरकार को फिस्कल सपोर्ट प्रोवाइड करना पड़ेगा और आर बी आई जो है उसको मॉनेटरी सपोर्ट प्रोवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि जियोपॉलिटिकल सिचुएशन जो चल रही है तो इसमें क्रूड ऑयल की प्राइस और कुछ सामानों की प्राइस जो है वो इंक्रीज हो गई, तो इसकी वजह से ग्रोथ जो है उसके ऊपर इम्पैक्ट हमें देखने को मिल सकती है। अब देखिए यहाँ पर अब एनुअल ग्रोथ परसेंटेज में दिया गया है, तो एग्रीकल्चर जो है इसका थर्ड क्वार्टर में two point six percent growth रहा, mining and quarrying eight point eight, manufacturing point two percent, ये बहुत कम हुआ है, electricity etcetera three point seven, construction activities जो है वो तो कॉन्ट्रैक्ट हुई है, ग्रोथ हुआ नहीं है, कॉन्ट्रैक्शन यानी कि माइनस में है।
Trade, hotels etcetera six point one, finance realty four point six, public admin etcetera sixteen point seven, private consumption seven percent and gross fixed capital two percent. Moving on, Gati Shakti. Prime Minister Narendra Modi साहब ने last year P M Gati Shakti national master plan को लॉन्च किया था। अक्टूबर में इसको लॉन्च किया गया था। और इसका मेन लक्ष्य क्या है? इसका मेन लक्ष्य ये है कि हमारे देश में हम इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करें, राइट, जो लेटेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको क्रिएट करें। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है हमारे देश में कि जब भी कुछ क्रिएट करने की बात आती है, कंस्ट्रक्शन और ऐसी चीज़ें, तो अलग अलग डिपार्टमेंट्स जो हैं वो अपने अपने दायरे में काम करते हैं, अपनी अपनी बाउंड्री सभी ने सेट की हैं, तो फाइल यहाँ पर जाएगी, फिर यहाँ पर पास होगी, उसके बाद यहाँ पर, तो ये सारे इश्यूज जो हैं वो चलते रहते थे। लेकिन अब गति शक्ति नेशनल मास्टर प्लान जो है उसका लक्ष्य है to break departmental silos. Silos का मतलब यह है कि जो अकेले अकेले डिपार्टमेंट्स जो हैं वो काम करते थे, तो ये चीज़ जो है अब तोड़ी जाएगी and bring in more holistic and integrated planning and execution of projects to address the issues of multi modal and last mile connectivity. जो मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्टेशन है, जो लास्ट माइल कनेक्टिविटी के इश्यूज हैं, तो इसको आगे बढ़ाने के लिए अब क्या किया जाएगा, डिपार्टमेंटल सिलोस को तोड़ा जाएगा और एक होलिस्टिक और इंटीग्रेटेड तरीके से प्लानिंग भी होगा और प्रोजेक्ट का एग्जीक्यूशन भी होगा। सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी वो ये है कि गति शक्ति में ये होगा कि सरकार के सभी लेवल पर, चाहे सेंट्रल लेवल हो, स्टेट लेवल हो, सिटी लेवल और यहाँ तक कि पंचायत लेवल तक प्रोजेक्ट के साथ जुड़ी हुई सारी इंफॉर्मेशन जो है वो पूरी हायरार्की को, जो टॉप से लेकर बॉटम तक सभी के पास जो है वो प्रोजेक्ट की सारी इंफॉर्मेशन होगी, कहाँ पर प्रोजेक्ट पहुंचा है, कहाँ पर पहुंचेगा, ये सारी चीज़ें जो हैं वो अवेलेबल होगी। गति शक्ति मास्टर प्लान में ये है कि रोडवेज की कैपेसिटी को इंक्रीज करना है और दो सौ नए एयरपोर्ट्स, हेलीपोर्ट्स, वाटर एरोड्राम्स क्रिएट किए जाएंगे। रेलवे ट्रांसपोर्ट की कैपेसिटी जो है उसको एक हज़ार छह सौ टन बाय ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव की जाएगी। इसी के साथ ट्रांसमिशन नेटवर्क जो है उसको इंक्रीज़ किया जाएगा। रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो दो सौ पच्चीस गीगावाट पैदा की जाएगी बाय ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव और गांव-गांव तक फोर जी कनेक्टिविटी जो है वो पहुंचाई जाएगी। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने यह कहा कि गति शक्ति का जो एक प्लान है वो ये है कि हम मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे देश में क्रिएट करना चाहते हैं। जब भी हम टेलीविज़न में देखते हैं इस प्रकार का जो मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर है, बहुत सारे अच्छे roads and you can see here बड़े रोड्स और सारी चीज़ें हैं, तो you hardly see traffic, right? Traffic कहीं पर भी आपको नज़र नहीं आ रहा है यहाँ पर। आप देखिए, ऑब्जर्व कीजिए, let me show it to you. तो as you can see here, जब रोड्स अच्छे होते हैं, बड़े रोड होते हैं, और कनेक्टिविटी, this is just एक एग्जाम्पल है, राइट। ये सिटी आप देख सकते हैं ऑन your screen और यहाँ पर देखिए कितने अच्छे अच्छे रोड्स हैं। तो ऐसी ही कुछ चीज़ें जो है वो अब हमारे देश में भी जनरेट की जाएगी। और उन्होंने ये कहा कि इसमें जो है कॉरपोरेट्स सरकार के पार्टनर बनेंगे। सरकार जो है चाहती है कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट इसमें आए ताकि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और पब्लिक इन्वेस्टमेंट दोनों से एक एक नई गति मिले। It's like you know एक बड़े से एरोप्लेन के दोनों इंजन्स जब फुल थ्रस्ट में काम करते हैं, फुल फ्लेज में काम करते हैं, तो स्पीड जो है वो बढ़ जाती है। तो वही स्पीड जो है वो हम अचीव करना चाहते हैं इससे, गति शक्ति से, as far as infrastructure is concerned. और जो लेटेस्ट बजट सरकार ने लॉन्च किया है तो इसके बारे में ये कहा कि ये बजट जो है वो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का बजट है और सरकार जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड डेवलपमेंट की दिशा में आगे बढ़ना चाहती है। इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड डेवलपमेंट का मतलब यह है कि जब आप इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं तो बहुत सारी नई अपॉर्चुनिटीज जनरेट होती हैं और फिर डेवलपमेंट होता है। तो इस दिशा में सरकार आगे बढ़ना चाहती है। Moving on to next topic, core sector. जो कोर सेक्टर है इसका जनवरी में आउटपुट जो है वो थ्री पॉइंट सेवन परसेंट से ग्रो हुआ है और this is of course lower than previous month जो दिसंबर में हुआ था उससे कम है। दिसंबर में फोर पॉइंट वन था तो three point seven is basically a sort of downfall. Core sector जो है वो जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में वन पॉइंट थ्री परसेंट था क्योंकि उस टाइम पर सेकेंड वेव का भी माहौल था और बेसिकली uh, uh, बहुत सारी जगहों पर रिस्ट्रिक्शंस थे। लेकिन जनवरी twenty twenty two is very different, isn't it? Omicron की वेव जो है वो स्टार्टिंग में इसकी इम्पैक्ट नज़र आ रही थी, लेकिन अब ओमिक्रॉन की वेव जो है वो निल हो चुकी है या फिर it's fading out. तो अब रिस्ट्रिक्शंस और सारी चीज़ें जो हैं वो ओपन हो रही हैं। बेसिकली कोर सेक्टर जो है इंडेक्स, इसमें आठ इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ जुड़े हुए सेक्टर्स को नापा जाता है। ये आठ सेक्टर्स जो हैं वो आपकी स्क्रीन पर हैं। आप देखिए कोल, तो कोल का ग्रोथ हुआ है एट पॉइंट टू परसेंट से। क्रूड जो है वो माइनस में चल रहा है of course because of international issues. Natural gas eleven point seven, not bad. Refinery products जो हैं ये थोड़े कम है three point seven. Fertilizers contract हुए हैं minus two. Steel not doing that good, two point eight percent. Cement thirteen point six and electricity का भी ग्रोथ जो है वो ना के बराबर है पॉइंट फाइव। तो ये कुछ बड़े बड़े रीजंस हैं जिसकी वजह से ओवरऑल ग्रोथ जो है वो कम हुआ है। As you can see here month core slows और कोर ग्रोथ को देखिए यहाँ पर, तो अक्टूबर में एट पॉइंट सेवन था, नवंबर में थ्री पॉइंट फोर, फिर थोड़ा इंक्रीज हुआ दिसंबर में, एंड we know जनवरी में it's three point seven. And that's everything in today's discussion. कल जो मैंने आपको प्रश्न पूछा था तो इसका राइट आंसर है ट्वेंटी परसेंट। मैंने देखा कि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने राइट आंसर जो है वो प्रोवाइड कर दिया है। तो कैबिनेट ने यही डिसीजन लिया था कि ट्वेंटी परसेंट जितना इन्वेस्टमेंट जो है वो फॉरेन इन्वेस्टर्स कर सकते हैं। और एक और क्वेश्चन है आपके लिए, How many stock exchanges are listed in SEBI? SEBI में कितनी स्टॉक एक्सचेंजेस लिस्टेड हैं? दो, पाँच, सात या दस? राइट आंसर कमेंट सेक्शन में आपको प्रोवाइड करना है। And don't forget to check out Curiously Forever motivational podcast, and I am sure you will get addicted to it and it will inspire you and motivate you every single day. मैं चाहता हूं कि सुबह उठकर first thing that you do in the morning should be this. मैं तो I I would ideally say छः बजे आप इसको सुन लीजिए। अगर let's say आप आठ बजे उठते हैं तो वैसे I don't promote कि आप उठकर मोबाइल फ़ोन जो हैं वो यूज़ करें, भले ही आप पॉडकास्ट ना सुने, that's fine, I don't mind. लेकिन सुबह उठकर I hope कि जब आप एक्सरसाइज कर रहे हो at least then do listen to it and I am sure you will get motivated and inspire. मैं अब और ज़्यादा क्या क्या कहूँ, आप खुद सुन लीजिएगा। Don't forget to subscribe to both my channels and to share this lecture with other people. Hit the like button अगर वीडियो में कुछ आपको जानने को मिला है तो, और आंसर को कमेंट सेक्शन में देना है। And I will see you soon. Till then enjoy your studies. God bless you all. Stay curious. Jai Hind.